OnePlus के फ़ोन में अगर आप अपनी कोई भी ऐप को हाइड करना चाहते हैं, जैसे व्हाट्सएप, Instagram, स्नैपचैट या कोई भी ऐप आप हाइड करना चाहते हैं तो कैसे करें, चलिए यहाँ पर देखते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद अभी यहाँ पर आपको देखिए, यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ आपको ढूंढ लेना है प्राइवेसी। प्राइवेसी पे क्लिक करके इसे ओपन कर लें आप। इसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा हाइड ऐप्स, तो इस पर क्लिक कर लें। यहाँ पे आपको पासवर्ड सेट करना है, तो कोई भी पासवर्ड आप यहाँ पर डाल दें। मैं यहाँ पर पासवर्ड डाल देता हूँ, कोई भी सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसे यूज़ कर लेता हूँ। इसके बाद एक और पासवर्ड वेरीफाई कर लेना है, मतलब एक और बार डाल के। अब यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेना है। मैं फादर्स नेम सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर डैडी का नाम डाल दीजिए आप अपने। ये बेसिकली क्यों डालते हैं, क्योंकि कभी आप पासवर्ड भूल जाएं तो आपसे ये क्वेश्चन पूछेगा आपके डैडी का नाम क्या है, और आपने सही डाल दिया तो आपका पासवर्ड खुल जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आप यहाँ पर अपना एक ईमेल भी डाल दें, कभी पासवर्ड भूल जाए तो यहाँ से ईमेल के ज़रिए भी खोल सकते हैं। इसे सेव कर दें। सेव करने के बाद यहाँ पर साइन है, इसे टिक कर दें, तो ये कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब स्टार्ट कर लें। अब जैसे आपको कोई भी application hide करनी है, मान लीजिए व्हाट्सएप, तो आपको क्या करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक्सेस कोड डालना है, तो आपका एक्सेस कोड हैश से शुरू होना चाहिए और इसके बाद कुछ ऐसा है अब आपका एक्सेस कोड होना चाहिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, और इसे ओके कर दें, डन, ठीक है। अब ये आपकी application hide हो चुकी है। ये देखिए यहाँ पर हाइड है, यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको नहीं दिखाई देगी। देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन नहीं है। अब अगर आप वापस से अपनी एप्लीकेशन को अनहाइड करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्राइवेसी में जाना है और यहाँ पर हाइड ऐप्स पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डाल दें, ठीक है। इसके बाद हिडन पे आना है और यहाँ से बंद कर देना है इसे, और आपको यहाँ पर आपका व्हाट्सएप वापस से नज़र आ जाएगा।
वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।